नमस्कार दोस्तों, target high में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, नर्सिंग ऑफिसर के लिए एक और भर्ती विज्ञापन आ चुका है। भर्ती विज्ञापन दोस्तों सेंट्रल गवर्नमेंट से पब्लिश किया गया है। ऑल इंडिया लेवल का ये भर्ती विज्ञापन है। भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर पाएंगे। ये भर्ती विज्ञापन दोस्तों ESIC से जारी किया गया है। सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट रहने वाला दोस्तों, आपको इसमें परमानेंट पोस्टिंग मिलेगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। साथ में दोस्तों नोटिफिकेशन के पीडीएफ के लिए आप हमारे Telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा, वहां से आप इजी तरीके से ज्वाइन होकर नोटिफिकेशन का पीडीएफ आप डाउनलोड कर पाएंगे। दोस्तों हमारे द्वारा जितने भी वैकेंसी की जानकारी दी जाती है वो सारे नोटिफिकेशन के पीडीएफ आपको Telegram channel पे मिल जाएगा, तो अभी ज्वाइन कर लें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक है। दोस्तों बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो देख सकते हैं यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन से भर्ती विज्ञापन पब्लिश किया गया है और ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है। इस वेबसाइट के माध्यम से आप ये नोटिफिकेशन का पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे। दोस्तों बढ़ते हैं वैकेंसी डिटेल की ओर। तो वैकेंसी नंबर ये आपका रहने वाला है 1930 टोटल। दोस्तों इसमें 1930 पोस्ट के लिए भर्ती विज्ञापन पब्लिश किया गया है। For the post of nursing officer. Nursing officer के लिए ये भर्ती विज्ञापन पब्लिश किया गया है। Employees state insurance corporation ESIC से दोस्तों भर्ती विज्ञापन पब्लिश किया गया है। रिजर्वेशन पोजीशन देख लेते हैं तो जनरल के लिए इसमें आठ सौ बानवे पोस्ट हैं और EWS के लिए इसमें एक सौ तिरानवे, साथ में OBC के लिए चार सौ छियालीस टोटल पोस्ट हैं, SC के लिए दो सौ पैंतीस, ST के लिए एक सौ चौंसठ और फिजिकल हैंडीकैप के लिए दोस्तों एक सौ अड़सठ टोटल पोस्ट इसमें रहने वाला है। नेक्स्ट इसमें हम अब बात कर लेते हैं पे स्केल की। तो ये आपको बताया जा रहा है लेवल सेवन का आपका इसमें पे स्केल रहने वाला है। सेवन सी पी सी के अनुसार आपको सैलरी दी जाएगी। एज लिमिट इसमें आपको बताया जा रहा है थर्टी ईयर्स इसमें जनरल और EWS के लिए, थर्टी थ्री OBC के लिए, थर्टी फाइव इसमें SC ST वाले कैंडिडेट के लिए और फिजिकल हैंडीकैप के लिए इसमें फोर्टी ईयर्स एज लिमिट दिया जा रहा है। और आपका जो लोअर एज लिमिट है अठारह ईयर्स आपका कम से कम होना चाहिए। नेक्स्ट क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं इसमें। तो दोस्तों आपके पास बीएससी ऑनर्स कंप्लीट होना चाहिए नर्सिंग, और यदि आपके पास regular course in BSc nursing complete है तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। साथ में दोस्तों यदि आपके पास post basic BSc nursing complete है तो भी आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल रहेंगे। प्लस आपके पास रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है, किसी भी स्टेट नर्सिंग या इंडियन नर्सिंग काउंसिल में आपका ये रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। और यदि दोस्तों आपके पास डिप्लोमा कंप्लीट है, जनरल नर्सिंग मिडवाइफरी GNM आप कंप्लीट किए हैं तो भी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। आपका रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है एनी स्टेट नर्सिंग काउंसिल में। और डिप्लोमा वाले कैंडिडेट से इसमें वन ईयर का एक्सपीरियंस भी मांगा जा रहा है। मिनिमम फिफ्टी बेड के हॉस्पिटल में आपका ये एक्सपीरियंस होना चाहिए। आफ्टर आपके एजुकेशनल कंप्लीट होने के बाद ही आपका ये एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है।
इसमें केवल दोस्तों डिप्लोमा वाले कैंडिडेट से ही एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है, जिनके पास डिग्री कंप्लीट है वो विदाउट एक्सपीरियंस के इसमें आवेदन कर पाएंगे। नेक्स्ट इसमें आपको ड्यूटी के बारे में बताया गया क्या क्या आपको ड्यूटी करना है वहाँ पे जब आपकी पोस्टिंग हो जाएगी, तो इसको आप पढ़ लीजिएगा। और अदर डिटेल में दोस्तों दी पोस्ट इज़ परमानेंट, आपको परमानेंट पोस्टिंग दी जाएगी। ग्रुप बी का ये पोस्ट रहने वाला है। और ये आपका हेड क्वार्टर के बारे में आपको बताया गया है, दिल्ली में आपका हेड क्वार्टर है। दोस्तों आफ्टर सिलेक्शन आपको टू इयर्स के लिए प्रोविजन पीरियड में रखा जाएगा। और ये आपको इसमें इम्पोर्टेंट में बताया गया है कैसे आपको अप्लाई करना है। Online application are invited for the direct recruitment, तो आपको ऑनलाइन के माध्यम से करना होगा आवेदन। ये बताया गया है U P S C online dot N I C dot in, इस वेबसाइट के माध्यम से दोस्तों आपको आवेदन करना है। सात मार्च से दोस्तों इसमें आवेदन होना स्टार्ट हो चुका है। सत्ताईस मार्च तक इसका लास्ट डेट रहने वाला है। शाम को छः बजे तक आपको समय दिया जा रहा है सत्ताईस मार्च तक। और इसमें आपको करेक्शन करने के लिए भी समय दिया जा रहा है। अट्ठाईस मार्च से थर्ड अप्रैल तक आप इसमें करेक्शन कर सकते हैं। यदि आवेदन करते समय आपसे कुछ मिस हो गया तो आप उस पर करेक्शन कर सकते हैं। सेवन डेज के लिए आपको समय दिया जा रहा है करेक्शन करने के लिए। नेक्स्ट इसमें हम बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की। तो सिलेक्शन दोस्तों आपका इसमें recruitment test pen and paper के बेस पे दोस्तों आपका इसमें एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। और आपका जो एग्ज़ाम है वो सात जुलाई को कंडक्ट कराया जाएगा। सेवन जुलाई आपका इसमें एग्ज़ाम डेट रहने वाला है। और आपका ऑफलाइन के माध्यम से ही इसमें एग्ज़ाम होगा। और इसमें हम बात कर लेते हैं सिलेबस की, तो ये आपको सिलेबस भी बता दिया गया है, स्कीम में देख सकते हैं the syllabus of the test. तो ये आपको टॉपिक वाइज सिलेबस बताया गया है, जिसमें nursing foundation, medical surgical nursing include pathology and pharmacology, nursing education और paediatric mental health, nursing management, nursing research, साथ में ओबीजी से क्वेश्चन पूछा जाएगा। और कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग से anatomy, physiology, psychology, sociology, nutrition, microbiology और बायोकेमिस्ट्री। टोटल दोस्तों आपको सोलह टॉपिक दिया जा रहा है। इसी टॉपिक से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। हंड्रेड मार्क का ये आपका क्वेश्चन रहने वाला है। साथ में निगेटिव मार्किंग भी रहेगा इसमें। और दोस्तों आपका ये आरटी एग्ज़ाम का सेंटर भी बताया जा रहा है, जहाँ पे आपका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। तो टोटल दोस्तों इसमें एट्टी सेंटर रहने वाले हैं, जिसमें ये अलग-अलग सिटी रहेगा। आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, जहाँ भी आपको आपके एग्ज़ाम सेंटर नियर हो तो आप वहाँ एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते समय आप वो चूज कर सकते हैं। तो मैं एमपी का बता देता हूँ कहाँ कहाँ पे आपका सेंटर है। भोपाल है, साथ में इंदौर और जबलपुर, तीन सेंटर एमपी में रहने वाला है। अदर भी बहुत सारे सेंटर है, आप चूज कर सकते हैं जहाँ पे आपको एग्ज़ाम देने जाना होगा।
और आपका जो एग्ज़ाम है रिक्रूटमेंट टेस्ट वो सात जुलाई को कंडक्ट कराया जाएगा। नेक्स्ट इसमें दोस्तों आपको बताया गया है भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर पाएंगे। तो नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा सिटीजनशिप में आपको बताया गया है सिटीजन ऑफ इंडिया, तो भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट इस भर्ती विज्ञापन में आवेदन करने के लिए एलिजिबल हैं। आपके पास यदि b.sc nursing, gnm या post basic BSc nursing complete है तो आप इसमें अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। भर्ती विज्ञापन सेंट्रल गवर्नमेंट की है, आपको परमानेंट पोस्टिंग मिलने वाली है। और आपको दोस्तों ऑनलाइन ही आवेदन करना होगा U P S C online dot N I C dot in के वेबसाइट के माध्यम से। और नोटिफिकेशन का पी डी एफ भी आपको यहीं से मिल जाएगा, या फिर दोस्तों आप हमारे Telegram channel से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। हम हर दिन ऐसी जानकारी शेयर करते रहते हैं। Thank you so much.